पहलो मेरी यूटूब फैमली कैसे हो आप सब एक पर फिस्ट स्वागेत है आपका सिय ही मचली ब्लॉगर्स में तो आज हम बना रहे हैं बबरू खाने के लिए तो यह कि आज सग्रांध है तो हम जो है तो हार मनाते हैं तो उसके लिए मैंने क्या क्या बबरू बना दिया है आप बबरू को जैसे कि आप बोसकते हो पठूरे नहीं होते हैं तो यह मिठे वाले होते हैं तो सभी जानते होंगे लेकिन मैं कैसे आटा लगाना है इसका तो इसका आटा कुछ अलग तरीके से ही लगता है तो आपको भी बताती हूं मैं कैसे लगता है ठीक है तो चलिए तो फिर उसके बाद हम पकाएंगे वह भी बैमा को दिखाऊंगी कि क्या-क्या बनाया हमने तौ तो जी यहां पे ले लिया मैंने आटा और इस आटे के अंदर डालूंगी इस्ट में तो यह देखे इस उटता है व्यक्त दाने दाने वाला आटा है यह इस्ट आप बेकिंग पॉर्डर भी डाल सकते हो लेकिन इस्ट के साथ जोता है बहुत जल्दी बन जाता है आटा यह प कि दाने दाने रह जाते हैं थोड़ा टाइम लगता है उस चीज के लिए लेकिन मैंने गर्म पानी के अंदर ही भीगो दिये थे और चीनी भी मेल्ट होगी थी एक चाशनी बनानी पे चाशनी उतनी नहीं पतली नहीं पतली नहीं जादा पस जैसे आप नॉर्मल रखते हो पानी बस बाइल हो जाए चीनी घुल जाए बस काफी यह उतना है फिर मैंने इसमें ही गुन दूंगी यह तो इसके अंदर जो आप बहुत कुछ डाल सकते हो तो जी आता हमारा लग चुका है तो इसको कैसे चेक करना होता है यह रहिए ऐसे और ऐसे यह रहिए यह रहिए तो हो चुका है यह बस अब इसको मैं ढख रोंगी चादर के साथ चब्दर ले आई थी मैं तो आटा मेरा लग चुका है आटा मैंने गूंदे दिया है तो आपको बताया मैंने जैसे दबाओ ना तो यह ऊपर की तरफ आ जाए तो समझझ लिजे की आटा हो चुका है बवर तो फिर इसके पाद क्या होगा यह अच्छे तरह से पकेंगे बगरू तो आपको दिखाऊंगी मैं कि आज और क्या बनाया हमने तो चलो अभी तो हम चलते हैं घास की तरफ रहर से को आया हुआ है परशुर को खिलाने के लाइक निया थे तो उसके लिए लगाए जाती है तो बताओंगी मैं वह आपको कैसे लगाते हैं तो फिल्हाल तो अभी चलते हैं घास लेने के लिए पर उसके बाद बापसा के पकाने हैं बबरू देखते हैं आटा कैसा हो जाता है तब तक और रख पर छूड़ जाती मेरी पसीने के साथ, तो मैं जो आटा जो गुंदा हुआ था ना, वो हो चुका है, मैं आपको दिखाती हूं, कि कैसी गुंदा हुआ था मैंने आटा, तो अब ये देखिए, ये देखिए आटा हमारा, अब आज आ रही है ने इसकी, तो इसका मतव जी यह तो मिर्टिदूइ रहे को सब भी leisure एकूतरा फिर दोल धनामी तो रिक है जो डाने चेमी मज़ियोड को मैं ने सबस्ती है शॉट्ब सोक्त पांसा इसे सब्सक्राइब होता है इसलिए क्योंकि जब हमारे श्रीर में कोई कमी हो जाती है ना तो उस बज़े से जो है श्रीर हमारा मांगता है कि यह चीज चाहिए हमें तो हम सोचते हैं कि यह आद पढ़ जाती है लेकि नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है अब कभी कवार हम जो हैं अगर मिट्टी खाने तो अब यह दो कितरा काला से लग रहा है यह फिर अब उसके बाद बत गया होगा कुछ चमक जाएगा यह देखना तो मैंने यहां से सारा समान हटा दिया था क्योंकि अब मिट्टी देनी है तो देखती बताती हूं कैसे दे रही थी मैं तो यह देखी इस तरह से मैंने को टूर हरे हुए प्रिया दिका रहला कासी बतिके सब्या प्रेसल ना कोई खाद ना इसमे कोई मैल कोई इस जड़ शेदेगा थो क्यों यह ज़िखना के टैब एए यह ने डाएगा हारें सिन अगान बाक्रों कै क्या दो नेतजिए आप क्ने चुछ दीए तो प्स खाने कर दो कर दो कर दो कि अब बूजेश किल झाला कि अजब झाला कि यज मिल्ओं मेध ट्रिषि कि अजब जए हम एम ए कि अश्ब बूटेश सेव टे लिए ँब टता बाद कि अथे ते अजब कि अजब अफ एफ unity जो खिसकता नहीं हमारा तो चली फी मैं लगाने शूरू कर देती हूं ठीक है तो शायद दिख रहोगा आप जो दिख रहे है इस तरह का मैं कपड़ा देते हूं तो ऐसे दो ब्रश के साल पिल आ सकते हैं कि मैंने यहां पर देखिए मिट्टी बगरा लगा दी थी तो मम्मी चलेगे थे नहाने के लिए तो मम्मी नहा के आगे थे और मैं भी नहा के फिर यहां पर लग गई खाना बनाने के लिए क्योंकि आटा हो गया था तो अब इसको फ्राई करते जाएंगे दिखा इस तरह से और जो हिमाचली है तो पता ही होगा कि इनको क्या बोलते हैं लेकिन आप अपने लेंग्वेज में क्या बोलते हैं इस चीज़ को मुझे प्लीस कमेंट में जरूर ल अब मेरी बारी आगे थी बनाने के लिए मुझे घुक है देखिया कि इस तरह से बन गया आप को पता हूं मुझे यह चीज भी नहीं आती थी बनाने के लिए मत्तों मुझे नहीं आता था आटा कैसे लगाते हैं इसको कितना रखना चाहिए कितना कैसा टाइट और तो देखिए अब यह भी सीख लिये था तो है लगता है यानकि polarized मैं किसी काम झा गहँआती हूं सबसे ज़्याद मुश्किल का मुझा अब गाने गारे मेरी यह चीछे में आग लगाते हैं जलाते हैं वह सबसे其實 लगता कि कि लिती मुष्य जलती नहीं है और मुझे बहुत से खुंदंग से आती आती फैशलाची भी To यह देखिए अभी इस तरह से सारे ही बना लेंगे तो ममी मेर अभी उथर ही थे तो यह देखिए तो सबसे मुश्खिक मुझे आग का जलाना लगता किस को लगता यह बताना मुझे कि जिसको मुझे बहुत खुंदग आती है इस चीज से तो बस ये मेरा अब हो गए थे लगबते यार ही बगरू तो बस फिर ये आज की वीडियो मेरी यहीं तक ही वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और अभी तक जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कि अपरी सब्सक्राइब करते और वैल आइकन की नोटिफिकेशन को आउन करते तो आज आओ आप सब भी खाने के लिए तो ये देखिए बन गे हैं मेरे वगरू अब आज समय सब्सक्राइब गयारा बनानी थी तो मिलते हैं आपके साथ एक और नए वीडियो में पस्ता के लिए बाई बाई